नमस्कार साथियों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज अपने इस वीडियो में बात करेंगे इंस्पायर अवार्ड से रिलेटेड। यदि आप इंस्पायर अवार्ड के यूज़र आईडी और पासवर्ड भूल गए हैं तो उसको आप कैसे प्राप्त करें, कैसे अपने पासवर्ड नए बनाएँ। तो सर्वप्रथम आपको गूगल में टाइप करना है इंस्पायर अवार्ड 2021। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक टैग ओपन होगा जिसमें welcome to e management of inspire award scheme, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने इंस्पायर अवार्ड की वेबसाइट ओपन हो जाएगी, जिसके अंदर अथॉरिटी लॉगिन दे रखी है, जिसमें national authority, state authority, district authority और स्कूल अथॉरिटी अलग-अलग जगह पर अलग-अलग लॉगिन दे रखी है इसमें। तो आपको स्कूल अथॉरिटी पे क्लिक करना है। जैसे स्कूल अथॉरिटी पे आप क्लिक करेंगे तो थोड़ा नीचे इसमें आपको यहाँ पास टू लॉगिन क्लिक here, यदि आपने पहले से रजिस्ट्रेशन कर रखा है और आप के पास यूज़र आईडी और पासवर्ड है तो आपको टू लॉगिन क्लिक here पे क्लिक करना है। यदि आप फर्स्ट टाइम इसका यूज़ कर रहे हैं तो न्यू रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक करना है। और यदि आपके पास पहले से रजिस्ट्रेशन कर रखा है लेकिन आप आईडी और पासवर्ड भूल गए हैं तो भी आपको टू लॉगिन क्लिक here पे क्लिक करना है। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यूज़र नेम मांगेगा आपसे, पासवर्ड मांगेगा और कैप्चा, फिर लॉगिन करना है। यदि आपके पास यूज़र नेम और पासवर्ड नहीं है, भूल गए हैं, तो आप फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे। जैसे आप फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे एक नया विंडो ओपन होगा जिसके अंदर एप्लीकेशन नंबर और आपके कैप्चा, उसके बाद आपके गेट पासवर्ड आपको मिल जाएंगे। यदि आप एप्लीकेशन नंबर भी आपके पास नहीं है, आपके एप्लीकेशन नंबर क्या है वो भी आप भूल गए हैं, तो आप एप्लीकेशन नंबर भी यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। आपके सामने ये लिंक दे रखा है, check your application number and email ID, क्योंकि जो भी आपके पास पासवर्ड आएगा वो आपकी मेल आईडी पे आएगा। तो यदि आपके पास एप्लीकेशन नंबर नहीं है तो आपको check your application number and email ID पे क्लिक करके इस लिंक पे आपको एप्लीकेशन नंबर प्राप्त करने हैं। तो अपन इस पर क्लिक करते हैं।
जैसे अपन इस पर क्लिक करेंगे तो एक नया टैब ओपन होगा, जिसमें चेक की योर डिटेल, यदि अपन स्टेट से रिलेटेड कोई डिटेल चेक कर रहे हैं तो स्टेट से संबंधित, अपन को स्कूल से संबंधित चेक करने तो स्कूल पे क्लिक करेंगे। उसके अंदर अपन का जो भी स्टेट है वो स्टेट सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट और डिस्ट्रिक्ट के बाद आपकी स्कूल को सिलेक्ट करना है। स्कूल सेलेक्ट करके सबमिट करना है। स्कूल सेलेक्ट करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट करेंगे तो आपके सामने एक नया विंडो ओपन होगा, जिसके अंदर आपकी कंप्लीट विवरण दिखाई देगा। स्कूल का नाम, person of name, mobile number, school की मेल आईडी और एप्लीकेशन नंबर। यहाँ से आपको एप्लीकेशन नंबर कॉपी करना है और वापस अपन को उसी टैब पे आना है जहाँ फॉरगेट पासवर्ड का अपन ने क्लिक किया था। अपन को एप्लीकेशन नंबर याद नहीं थे तो अपने एप्लीकेशन नंबर यहाँ से प्राप्त कर लिए। अब वापस उसी टैब पे जाएंगे जहाँ से अपन ने फॉरगेट का फॉरगेट पासवर्ड वाले पे क्लिक किया था। तो एप्लीकेशन नंबर आपको यहाँ पर लिखने हैं। उसके बाद आपको यहाँ कैप्चा लिखना है और गेट पासवर्ड पे क्लिक करना है। जैसे ही गेट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे तो आपके पास एक मैसेज आएगा, password has been sent your registered mail ID, यानी जो आपकी रजिस्टर्ड मेल आईडी है उस पर पासवर्ड भेज दिया गया है। आप इस पर ओके पर क्लिक कीजिए। इसके पश्चात आपको अपना मेल आईडी ओपन करना है, जो मेल आईडी आपका रजिस्ट्रेशन है। जैसे आप अपना मेल आईडी खोलेंगे तो मेल आईडी पर एक आपको मेल मिलेगा इंस्पायर अवार्ड से related, inspire award forget password, जिस पे आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के पश्चात आप यहाँ देखेंगे कि आपके जो यूज़र आईडी भी आपको यहाँ दे रखे हैं, ये यूज़र आईडी है और जो यूआरएल दे रखा है ब्राउज़र पर उस पर क्लिक करके आपको पासवर्ड सेट करने हैं। तो आपको इस पर क्लिक करना है। यूज़र आईडी आपको यहाँ से मिल गई और जो पासवर्ड आपको बनाना है उसके लिए आपको इस लिंक पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के पश्चात एक नया टैब ओपन होगा जिसके अंदर यूज़र आईडी लिखवाएगा और आपके जो पासवर्ड है वो लिखने और रीटाइप पासवर्ड करना है, कैप्चा लिखना है और सेव करना है। तो इस प्रकार यदि आप अपने पासवर्ड भूल गए हैं तो इस प्रकार से आप अपने नए पासवर्ड बना सकते हैं और यूज़र आईडी को प्राप्त कर सकते हैं।
इसके पश्चात आपको लॉगिन में यूज़र आईडी और जो आपने नए पासवर्ड बनाए वो नए पासवर्ड भरकर जैसे कैप्चा डालकर सबमिट करेंगे तो आपका स्कूल का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा और उसके अंदर आगे की जो प्रक्रिया है नॉमिनेशन की, वो आप कर सकते हैं और ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। तो एक पासवर्ड कैसे प्राप्त करें, यूज़र आईडी कैसे प्राप्त करें, इसके बारे में एक छोटी सी जानकारी मैंने आप लोगों को दी। यदि मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।